Hello everyone, आज के वीडियो में हम बनाएंगे ये newborn baby के लिए जबला तो बहुत ही आसान तरीके से मैंने ये जबला बनाना बताया है तो वीडियो को पूरा देखिए तब ही आपको समझाएगा newborn baby के लिए जबला बनाना शुरू करते हैं तो जबला बनाने के लिए मैंने कपड़ा लिया है cotton का एकदम बढ़िया soft कपड़ा लेंगे cotton का तो कपड़ा मैंने कठ कर लिया है जितना हमें चाहिए ये कपड़ा हमारा double में है इस तरह से double है कपड़ा यहां से लंबाई ली है 11 इंच तो बनने के बाद यह हमारा 10 इंच रह जाएगा 1.5 इंच हमारा यहां सिलाई में जाएगा और 1.5 इंच यहां जाएगा तो 10 इंच बनके ready होगा यह इसके बाद हमें चोड़े में लेना है तो चोड़े में भी मैंने यह 11 इंच लिया है लेकिन यह हमारा double है कपड़ा इस तरह से इसको हमें इस तरह double कर लेना है उसके बाद एक और fold करना है तो यह हमारा 4 fold में हो गया है कपड़े को हमें इस तरह से रख लेना है यह folded side है यह open side है कपड़ा 4 fold में आ गया है अब हमें सबसे पहले shoulder की marking करनी है तो shoulder हम लेंगे 3 इंच यहां से 3.5 भी ले सकते हैं अगर बच्चा हेल दिये तो 3.5 भी ले सकते हैं तो यहां पर मैं 3 इंच ले रही हूँ 3 इंच पे निशान लगाएंगे और यह arm hole का निशान आएगा यह भी 3 इंच पे लगेगा इस निशान को इस तरह से हमें यहां पर ऐसे मार्कें कर लेनी है और यहां से यह इस तरह शेप बन जाएगी हमारे arm hole की इस तरह रांग में देजेंगे यहां से neck के लिए चुड़ाई रखनी है तो यहां पर मैं रख रही हैं यहां पर ऐसे रखेंगे और यहां से deep रखेंगे neck को 1 इंच यह हमारा back का बनेगा इस तरह से यह हमारा ऐसे आए जाएगा और यहां से cd line लगा देंगे यह back का neck है 1 इंच और front का हम रखेंगे 1.5 इंच यहां से यह भी यहां तक ऐसे marking कर लेनी है अब इसको हमें shape देनी है तो यह हमारा back connect है यहां से ऐसे round में shape देंगे और यह हमारा front neck है यहां से इस तरह इसे भी round में shape देनी है तो यहां पर हमें कोई shape नहीं देनी क्योंकि सिलाय करते टाइम हम थोड़ी सी shape ऐसे दे देंगे अब यह marking इतनी ही हमारी होगी अब हम cutting कर लेंगे जैसे यह हमारा back neck है पहले हमें back neck की cutting करनी है तो इस तरह यह round में है round में ही इसकी cutting कर लेंगे यह cutting होगी है अब यह arm hole है arm hole की इस तरह से cutting कर लेनी है यह cutting होगी अब यहां पर हमारा यह joint में है कपड़ा इसे हमें कट करके अलग कर लेना है तो दो पीस बन जाएंगे हमारे तो ये दो पीस बन गे हैं अब ये पीस हमारा बैक का है इसे निकाल लेंगे इस पीस को हमें इसी तरह रख लेना है इस तरह रख लिया है अब यहां से हमें इसकी भी cutting कर लेनी है तो front neck हमारा थोड़ा deep में आता है इस तरह से यह cutting हो गई है यह front piece बन गया है और यह हमारा bag का है अब एक piece ऐसे रखेंगे दूसरा piece इसके उपर रखेंगे सीधी side हमारी अंदर को जाएगे इस तरह से और यह side है यहां पर सिलाई लगा देंगे साइडो की सिलाई लगा दी है अब यहाँ पर हमें पाइपिंग देनी है तो यह मैंने तिर्शी पाइपिंग कट की है तिर्शी पट्टी यहाँ पर लगेगी तो तिर्शी पट्टी कट कर लेंगे अब सबसे पहले हमें जैसे यह हमारी arms है, यहां पर लगेगी यह तिर्शी पट्टी तो यहां पर तिर्शी पट्टी लगाएं तब ही हमारी finishing अच्छे से आएगी इस तरह से हमें इस piece को ऐसे रख लेना है और यह हमारी piping है, इसको double कर लेना है तो यह मैंने ली है डेड़ जब होने 2 इंच ले लेंगे इसको हमें इस तरह से fold कर लेना है, और यह side है यहां से ऐसे machine को चलाते जाएंगे, और यहां तक लगा देंगे यह हमारा पूरा arm hole कबर हो जाएगा, यहां पर piping में ने लगा दी है, इस तरह से हमारी यह पाइपिंड लग गई है, अब जैसे piping को fold करना है, तो fold करने से पहले हमें यह cuts लगा लेने है यहां पर, जब हम fold करेंगे तो easily हमारा अच्छे से fold हो जाएगा कपड़ा, दूसरी side में भी ऐसे cut लगा लेंगे तो अब इस piping को हमें fold करना है, तो double है हमारी, तो easily हमारी यह fold हो जाती है, तो fold कैसे करेंगे जैसे इस तरह से हमें इस कपड़े को ऐसे कर लेना है, और यह कपड़ा है इतना हमें, यहां पर, यह सिलाई है, यहां पर ऐसे इतना fold कर लेना है, तो दोन्नों side में हमारी same दिखेगी piping तो जितनी चोड़ी रखना चाहते हैं, उस हिसाब से रख लें और यहां से fold करते जाएं, ऐसे और सिलाई लगाते हैं, यहां से corner से एकदम सिलाई लगाएं, यहां side से तो पूरे round में ऐसे सिलाई लगा देंगे यह piping मैंने लगा दी है, इस तरह से हमारे दोनों यह जो आर्म होले हैं, यहां पर piping लगे हैं, तो दोनों side में हमारी इस तरह से निकली है piping, अब neck पे लगाएंगे, तो neck के उपर भी हमें इसी तरह की तिर्शी पट्टी लेनी है, और यह मैंने इस तरह से cut की है, तो यह ध्यान रखना है, यह जो हमने यह strips लगाई है, इतना हमारा इस तरह से आना चाहिए, इतना कपड़ा, तो यह strips हमारी neck में लगेगी, तो इसमें हमारा बांदने का भी आएगा पट्टी, और इसमें सिलने के भी लग जाएगी, तो यहां से इतनी लंबी पट्टी लेनी है, कि यहां पर हमारी इस तरह से बाहर को भी आए, तीन तेन इंच, और इस तरह से हमें इतनी लंबी लेनी है, इससे यह neck है, यहां से तीन तेन इंच एक्स्ट्रा लेनी है, अब इस पट्टी को हम कैसे लगाएंगे तो जैसे यह है इस तरह डबल कर लेनी है और यह एक साइड है नेक की यहां से तीन इंच रख लेनी है उपर को इस तरह से और यह है हमारी जैसे यहां से सिलाई लगाते हुए यह राउंग में सिलाई लगाएंगे और यहां तक ऐसे लगा देंगे तो यह piping इस तरह से लगए है यहां पर भी हमें cuts लगा लेने हैं जिससे एकदम बराबर हमारी यह piping बैठेगी शिलाए नी काटने इस तरह से यहां से cuts लगाने हैं यह पूरा जो round आया है यहां पर cuts लगा लेंगे ये cuts लगा दिये हैं, अब इस piping को हमें fold करना है, तो जैसे ये है हमारी इस तरह से, ऐसे fold करेंगे, ये मारा ऐसे आया है, इस तरह ऐसे fold करना है, ये भी हमें इस तरह fold करते हुए, यहां से fold कर लेंगे और यहां से यहां से should I, पाइपिंग मैंने लगा दी है, दोनों नेक क़्मारे बन गे हैं, अब यहां पर जैसे ग्याया है, तो यहां पर एक लटकन जैसे बना के लगा देंगे, तोइस के लिए मैंने ही कटिंग का है मारा कपड़ा है दो इंच है यहां से यहां से भी दो इंच है इस कपड़े को इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है और यहां पर यहां से ऐसे फोल्ड कर देंगे फिर यहां से हमें सिलाय लगा देनी है यहां पर अब यह एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें इस त इस ततलह पुल्टो लेना हुज उस तरह से एक रटकन जाएगी yes, less इस तरह से यह मारी लटकन जासी लगई है। अब जैसे बेबी को पहनाई ग dus ऑपर आएगा तो बहुत सुन्दर हमारा यह दिखता है इस तरह से बांतने गे यह सईडर इसकि बाद यह नीचे की साइड है तो यहां पर भी हम passing लगा देंगे और इस ऐखान से फोल्ड कर सकते हैं यह उसके एक फोल्ड करेंगे और यहां पर ऐसे फोल्ड करके सिलाह लगा देंगे तो मैं यहां पर पाइपिंग लगा सकते हूँ पाइपिंग हम जरूरी नहीं है दूसरे कलर की लगाए इस कलर की भी लगा सकते हैं तो यहां पर भी पाइपिंग लगा देंगे तो यह नीचे भी पाइपिंग लगा दी है इस तरह पूरा हमारा यह बेबी का निव बोन बेबी का जबला बनके रेडी हो ग देखिए कि आपका ये जबला कैसे बना वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के ने वीडियो में